Hello everyone, welcome back. हम Types of protein के बारे में पढ़ रहे थे, हमने ग्लोबुलर प्रोटीन के बारे में पढ़ा था, फाइब्रस के बारे में पढ़ा था, एक बार थोड़ा सा फिर से डिस्कस करेंगे। बट आज का जो टॉपिक है उसी में एक टाइप अपने पास जो कि है कंप्लीट प्रोटीन। अब देखिए हमने दो तरह के, अब प्रोटीन कैसे बनता है, प्रोटीन की अगर हम फॉर्मेशन की बात करते हैं तो प्रोटीन की फॉर्मेशन होती है अल्फा अमीनो एसिड से। तो जब अल्फा अमीनो एसिड्स आपस में जुड़ते हैं तो हमारे पास फॉर्मेशन होती है भाई किस चीज़ की, प्रोटीन की। अब ये कहता है कि ये कंप्लीट प्रोटीन है क्या। कंप्लीट प्रोटीन आप उसको बोल रहे हो इस तरह के प्रोटीन जिसके अंदर असेंशियल अमीनो एसिड्स आते हैं। क्या आते हैं? असेंशियल, ठीक है। जो अल्फा अमीनो एसिड थे ना, जितने भी असेंशियल इंक्लूड होते हैं वे सारे के सारे कंप्लीट प्रोटीन कहलाते हैं, इस तरह के प्रोटीन। अब देखिए ये असेंशियल नॉन असेंशियल क्या हम पहले भी डिस्कस किया था। असेंशियल अमीनो एसिड्स वे होते हैं जो हम बाहर से डाइट में लेते हैं, या फिर हम बात करते हैं कि वे प्रोटीन है हमारे पास जो हम बाहर से लेते हैं उसको आप असेंशियल बोल रहे हो, नॉन असेंशियल जो हमारी बॉडी खुद सिंथेसाइज करती है। अब हमने कहा कि कंप्लीट, अब, अब क्या करोगे, देखिए जब मैंने बोली दिया कि असेंशियल इसके अंदर, इसका मतलब बाहर से लेने की बात कर रहा है, तो वे प्रोटीन जो आप बाहर से ले रहे हो और सारे के सारे इंक्लूड करता है अल्फा अमीनो एसिड्स और जिसके अंदर असेंशियल पार्ट रहता है, तो कौन से हो जाते हैं। जैसे कि हम मिल्क की बात कर लेते हैं, आप मिल्क पीते हो भाई तो मिल्क के अंदर सारे के सारे जो असेंशियल अमीनो एसिड्स होते हैं, अल्फा अमीनो एसिड्स होते हैं, वे सारे इंक्लूड होते हैं भाई। मिल्क है, इसके अलावा हमारे पास एक दो एग्जांपल और है, एग है, ठीक है। हम और भी बात कर लेते हैं, फिश वगैरह अपने पास है, ये तो सारे के सारे आते किसका पार्ट है, कंप्लीट प्रोटीन का। एक होता है इनकम्प्लीट प्रोटीन, कौन सा इनकम्प्लीट प्रोटीन मीन्स इस तरह के प्रोटीन जिसके अंदर सारे के सारे, सारे के सारे जो अल्फा अमीनो एसिड्स हैं वे नहीं आते। अल्फा अमीनो एसिड्स मीन्स जो असेंशियल अमीनो एसिड्स हैं वे सारे के सारे इंक्लूड नहीं होते। तो आप इसकी डेफिनेशन में ये लिख सकते हो, these are the proteins which are lacking one और मोर असेंशियल अल्फा अमीनो एसिड्स, जिसके अंदर लैक हो, कमी हो किसकी, अल्फा अमीनो एसिड्स की, उसके बारे में बात करते हैं। अब इसी के अंदर एक कंडीशन और की बात कर रहा है कि भाई ये कौन सी चीज़ हो सकती है, जैसे कि प्रोटीन ऑफ राइस की बात कर रहा है, इसमें जो राइस होते हैं, वीट की बात कर रहे हैं, किसकी, वीट की बात कर रहे हैं, इसके अलावा पल्सेस की बात करते हैं, तो वो कहलाता आपका इनकम्प्लीट प्रोटीन, ठीक है। एक अपने पास था कौन सा, ग्लोबुलर प्रोटीन, और एक फाइब्रस। फाइब्रस की बात की थी तो हमने आपको बताई भी थी, आपको ध्यान हो तो फाइब्रस प्रोटीन में क्या काम किया था कि फाइब्रस में क्या होता है कि अमीनो एसिड्स की एक लॉन्ग चेन होती है जो कि एक दूसरे के पैरेलल होती है इस तरह से, ठीक है। और इनके बीच में जो बॉन्ड बनता है वो हाइड्रोजन बॉन्ड बनता है, एक अच्छा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनता है, कौन सा, हाइड्रोजन बॉन्ड होता है। तो ये अपने पास जो कंडीशन होती है फाइब्रस प्रोटीन की होती है। अब नाम से इंडिकेट हो रहा है कि इसकी तरह फाइबर की तरह होता है, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर इनकी मिलती है। एक होता है globular protein. Globular, globular protein कौन सा होता है भाई? ग्लोबुलर प्रोटीन वो प्रोटीन होता है जो कि देखिए ग्लोब, ग्लोब कैसे, जैसे मान लीजिए जैसे ग्लोब होती है ना अपनी, वो एक स्पेरिकल शेप में होती है। तो इसी प्रकार से कहता है कि जब ये कोइल्ड फॉर्म में हो जाते हैं, एक स्पेरिकल फॉर्म में हो जाते हैं, तो हमारे पास क्या कहलाता है, ग्लोबुलर प्रोटीन। अब जो ग्लोबुलर प्रोटीन होता है उसमें क्या होता है कि जो अल्फा अमीनो एसिड्स की चेन होती है ना, ये कोइल्ड फॉर्म में हो जाती है कुछ ऐसे ऐसे इस तरह से। और जो इनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगता है ना, वो लगता है weak van der Waals force, van der Waals force of attraction लगता है इसके बीच में। जबकि मैंने फाइब्रस में क्या बताया, क्या लगता है भाई अपने पास, हाइड्रोजन बॉन्डिंग रहती है, इसके बीच में क्या रहती है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग रहती है। ये हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं क्या होता है। तो ये सब था कि इसके बारे में। और फाइब्रस की और बात करो तो आपके पास एक दो कंडीशन और दे रखी है कि इनसॉल्यूबल इन वाटर होते हैं। फाइब्रस क्या होते हैं, इनसॉल्यूबल इन वाटर, जबकि ग्लोबुलर जो प्रोटीन होता है वो सोल्यूबल इन वाटर होता है। तो ये तो रहा Types of protein की। एक क्वेश्चन और जो कि आपके एग्जाम में बार-बार पूछा जाता है वो है denaturation, denaturation of protein, protein का डीनेचुरेशन करना। डीनेचुरेशन कैसे हो सकता है भाई प्रोटीन का? अब देखो मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ। आपने एग देखा होगा, एग को जब तक उसको बॉईल नहीं करते, जब होता है तो आप उसको क्या करते हो, आप उसको ऐसे हिला कर देखोगे ना तो उसके अंदर आपको ऐसा लगेगा कोई लिक्विड है, ठीक है। अब असल में उसके अंदर जो है ना, जो कंटेंट है उसके अंदर एक फैट होता है और बाकी का प्रोटीन होता है उसके अंदर। तो जो येलो कलर होता है वो फैट होता है और जो बाकी का जो वाइट जो आपको कलर दिखता है उसके अंदर वो क्या होता है, आपके पास प्रोटीन रहता है। अब आप उस अंडे को क्या कर देते हो, उबाल देते हो। उबालने की वजह से क्या होता है कि आप थोड़ी देर में जब उबालने के बाद ना उसको ऐसे हिला के देखना, आपको ऐसा लगेगा कि अब इसके अंदर ना वो लिक्विड जो था वो नहीं है, वो बिल्कुल सॉलिड की तरह हो जाता है अंदर से। इसका मतलब हुआ क्या कि जो एग था उस एग के अंदर यहाँ पर जो लिक्विड था, पहले तो उसकी बात करते हैं, वो जो लिक्विड था वो आपका, आप ये बात कह सकते हो कि वो एक ग्लोबुलर प्रोटीन है। कैसा है, ग्लोबुलर है। ग्लोबुलर का अभी भी मैंने बताया था जिसमें weak van der Waals, van der Waals force of attraction रहता है आपस में। अब क्या होगा, डीनेचुरेशन का मतलब डीनेचर्ड कर देना कि जो प्रोटीन है अगर आप उसको, उस अंडे को पानी में डाल के उबाल रहे हो, जिसका मतलब टेम्परेचर को आप इंक्रीज कर रहे हो, टेम्परेचर के इंक्रीज करने से जो ये ग्लोबुलर प्रोटीन था ये ग्लोबुलर प्रोटीन का जो weak van der Waals force of attraction था ये हट जाएगा। एक तो वीक ही है, हटने की वजह से वो किसकी तरह बन जाता भाई? अगर आप बात करते हो तो कहीं ना कहीं आप कहोगे कि, हम्म, फाइब्रस प्रोटीन की तरह, आप इसमें कह सकते हो कि वो फाइब्रस प्रोटीन की तरह बन जाता है, ठीक है। किसकी तरह बन जाता है? फाइब्रस प्रोटीन की तरह बन जाता है। तो वो टेम्परेचर के चेंज, या फिर आप एक चीज़ और बोल सकते हो कि प्रोटीन के अंदर कौन से वाले प्रोटीन में, ग्लोबुलर प्रोटीन में आप एसिड ऐड कर दो या फिर बेस के ऐड करने की वजह से या फिर टेम्परेचर के इंक्रीज करने की वजह से वो जो ग्लोबुलर प्रोटीन है वो फाइब्रस प्रोटीन में कन्वर्ट हो रहा है। मीन्स कन्वर्ट होने का मतलब है जो बॉन्ड ऑफ अट्रैक्शन, जो पहले फोर्स ऑफ अट्रैक्शन था जिसकी वजह से वो बाउंड था तो उसमें तो वो नज़दीक था, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा लगा था, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम हो गया तो इसका मतलब उसका वॉल्यूम बढ़ गया, इंक्रीज हो गया। इंक्रीज होने की वजह से यही रीज़न है बस डीनेचुरेशन का। और यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है कि denaturation of protein है क्या। तो सिंपल लैंग्वेज में कहो कि टेम्परेचर के बढ़ाने से या फिर एसिड या बेस के ऐड करने की वजह से जो ग्लोबुलर प्रोटीन है वो अपनी प्रॉपर्टी को लॉस कर देता है और वो फाइब्रस की तरह फाइब्रस में चेंज हो जाता है, जिसकी वजह से आप ये कहोगे उसका वॉल्यूम इंक्रीज हो जाता है। और इसी प्रोसेस को, इसी प्रोसेस को क्या बोलते हैं आप, denaturation of protein बोलते हो। होप सो ये बात आपको समझ में आएगी कि denaturation of protein क्या है, ठीक है। तो ये कर लेना भाई, ये तो प्रोटीन का हुआ। अब हम बात करते हैं आज कुछ एक नेक्स्ट टॉपिक की, जो कि अपने पास विटामिन्स कि विटामिन्स है क्या। देखिए ये जो विटामिन्स है ये कहाँ से मिला आपको, अगर मैं इसको अलग अलग कर दूँ विटामिन्स, ठीक है, तो आप यहाँ से देखोगे कि विटा और प्लस आप अमाइंस कर लो इसको एक प्रकार से, ये समझने की कोशिश करना। मीन्स कहीं ना कहीं इसके अंदर अमाइंस, अमाइंस का मतलब अमीनो एसिड इसकी बात कर रहा है कि ये तो है ही इसके अंदर। अब विटामिन्स क्या है कि ये एक बायोमोलिक्यूल है भाई, क्या ये एक बायोमोलिक्यूल है, और जैसे कार्बोहाइड्रेट था इसी प्रकार से विटामिन्स भी है। ये होते तो वेरी लेस अमाउंट में है, वेरी लेस अमाउंट में, बट बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होते हैं भाई। अगर ये अपने को प्रॉपर अमाउंट में ना मिले तो अपने जो बॉडी की जो ग्रोथ होती है वो रुक जाती है। तो बॉडी की ग्रोथ के लिए, डेवलपमेंट के लिए विटामिन्स का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। विटामिन्स का होना भाई बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। होप सो ये बात आपको समझ में आई होगी कि विटामिन्स हमारे लिए क्यों ज़रूरी है। इसके अलावा हम और बात करते हैं तो विटाल और अमाइन से मैंने बताई दिया, ये होता हमारे पास ये। और इसमें एक दो चीज़ और आपको ध्यान रखनी है कि तो यहाँ से विटा, वैसे तो मैंने बोला बट विटाल इसमें वो बोल रखे कि विटाल प्लस अमाइन से बात कर रहा है। चलिए आगे आगे बात करते हैं। इसके दो टाइप होते हैं। एक विटामिन जो होता है वो, वो वाटर सोल्यूबल होता है। क्या होता है, इसके टाइप्स की बात करोगे आप तो दो टाइप्स आपको मिलेंगे। कौन कौन से? वाटर सोल्यूबल, वाटर सोल्यूबल और दूसरा अपने पास होता है भाई फैट सोल्यूबल, फैट सोल्यूबल। इसकी स्टोरी समझना भाई, बहुत आसान सी बात है। वाटर सोल्यूबल हुए होते हैं जो पानी में डिजोल्व हो रहे हैं, ठीक है। फैट का मतलब जो फैट में डिजोल्व हो रहे हैं। अब कौन कौन से होते हैं जो वाटर सोल्यूबल होते हैं उसके बारे में बात करते हैं। वाटर सोल्यूबल की बात करें तो अपने पास विटामिन बी एंड सी होता है। वाटर सोल्यूबल कौन सा भाई? विटामिन बी एंड सी होता है। जबकि आप ऑयल सोल्यूबल या फिर फैट सोल्यूबल की बात करते हो तो अपने पास कौन सा मिलता है? विटामिन ए, डी, ई, के, ठीक है। ये अपने पास कौन से मिलते हैं भाई? फैट सोल्यूबल मिलते हैं। अब इनके पीछे एक थोड़ी सी स्टोरी और जानते हैं कि जो फैट सोल्यूबल होते हैं ना, अगर ये एक्सेस अमाउंट में ले लिए जाए ना तो हार्मफुल हो जाते हैं भाई। इनके पीछे बहुत सिंपल सा लॉजिक है। हार्मफुल क्यों हो जाते हैं, डेंजरस हो जाते हैं, ऐसा क्यों? वो इसलिए कि देखिए फैट सोल्यूबल है तो ये सीधा सीधा अटैक करेंगे इसके ऊपर, लीवर के ऊपर। किसके ऊपर अटैक करेंगे? लीवर के ऊपर। और अपनी बॉडी के अंदर ना एक टिश्यू होता है जो कि जिस फैट को कंटेन करता है या इस फैट को स्टोरेज रखता है, जिसको बोलते हो आप एडिपोज टिश्यू। क्या बोलते हो? Adipose tissue. अब अगर आपने ये फैट सोल्यूबल खा लिए, ज़्यादा ले लिया, तो ये क्या करेगा? लीवर में और एडिपोज टिश्यू में वहाँ पर जाके जम जाएगा, एक प्रकार से क्योंकि स्टोर हो जाएगा। तो इसके हार्मफुल इफेक्ट आने स्टार्ट हो जाएंगे। जबकि मैं बात करूँ वाटर सोल्यूबल की, इनसे हमारे को कोई खतरा नहीं है ज़्यादा, क्योंकि ये वाटर सोल्यूबल है, ज़्यादा ले भी ली जाए तो यूरिन के थ्रू बाहर हो जाते हैं। बट इसमें भी एक एक्सेप्शनल केस है, जो विटामिन जो बी होता है ना, बी का एक टाइप होता है बी ट्वेल्व, ये खतरनाक है। अगर ये ज़्यादा अमाउंट में चला गया तो भाई ये दिक्कत कर देगा। क्या क्या दिक्कत करेगा, कैसे करेगा, उसके बारे में तो अभी हम बात करेंगे क्या चीज़ होती है। बट फिलहाल के लिए यही है कि जो टाइप्स की बात कर ली तो हमारे पास दो टाइप्स तो मिली गई, एक तो वाटर सोल्यूबल, दूसरा फैट सोल्यूबल। अब वे आप इसमें समझ सकते हो कि भाई कौन कौन से है, तो मैंने बता दिया कि फैट सोल्यूबल ज़्यादा डेंजरस है, क्योंकि हमारी बॉडी को चलाने के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ है हमारा लीवर। जैसे इंसान का लीवर काम नहीं करता ना, तो वो ये मान के चलो कि उसको कोई भी चीज़ डाइजेस्ट हो ही नहीं सकती, है ना। वो एक हनी सिंह का गाना भी है, कौन सा है, क्यों लीवर मेरा बोतल को पुकारे, कैसे हो, ठीक है, अभी कंप्लीट ध्यान नहीं आ रहा है। तो कुल मिला के वही है कि लीवर, लीवर जब अच्छा काम कर रहा है तो आप बता सकते हो कि भाई उसको खाया पिया सारी चीज़ लगेगी भाई। तो ये थे फ़िलहाल हमारे पास विटामिन्स के बारे में। थोड़ी सी बात और करते हैं विटामिन्स के बारे में कि विटामिन्स अपने पास कैसे और वर्क करते हैं। कि एक और होता है कि विटामिन जो टाइप की बात कर लेते हैं हम, ठीक है। एक छोटा सा टॉपिक अपने पास, हाँ हम इसकी बात कर लेते हैं कि अगर अपने पास एक तो वाटर सोल्यूबल में विटामिन बी जो होता है, बी के भी तीन चार टाइप है भाई, उसको ध्यान रखना है। विटामिन जो बी होता है, विटामिन बी जो होता है उसको बी कॉम्प्लेक्स बोलते हैं। कॉम्प्लेक्स इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसके कई सारे टाइप है। जैसे कि विटामिन हमारे पास गिवन है भाई, हम इसको बताते थे बी वन, बी टू, ठीक है, बी फोर अपने पास, बी सिक्स है, ठीक है, बी ट्वेल्व है, एक दो टाइप और भी मिल जाएंगे। तो फिलहाल हम इनके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। बी फाइव भी होता अपने पास है। तो ये था हमारे पास विटामिन के बारे में कि विटामिन बी कॉम्प्लेक्स कौन से होते हैं, एक तो ये, और दूसरी बात अगर हम बात करते हैं कि आगे जो फैट सोल्यूबल है, ये तो मैंने बता ही दिया आपकी, आपको ये जो लीवर होता है उसको ज़्यादा इफेक्ट डालते हैं, और जो एडिपोज टिश्यू होता है उसमें अगर इनका एक्सेस हो जाता तो एक बीमारी होती है भाई, हाइपर विटामिनोसिस। अगर इन विटामिन्स की अगर अपने पास बॉडी के अंदर एक्सेस हो जाए विटामिन्स की तो उसको बोलते हैं हाइपर विटामिनोसिस, हाइपर विटामिनोसिस। तो हाइपर विटामिनोसिस क्या हुआ भाई, बॉडी के अंदर विटामिन्स का एक्सेस हो जाना। अब एक्सेस हो गया तो दिक्कत हो जाएगी। अगर ये बीमारी हो जाती है हाइपर विटामिनोसिस, ऐसा ही ऐसा आ जाए ना लास्ट में, तो इसका मतलब समझ लेना कोई प्रोसेस है। अब इसकी वजह से दिक्कत क्या क्या आती है, एक तो वोमिटिंग हो सकती है, दूसरा हेडेक हो सकती है, डिजीनेस हो सकती है, ये कुछ सिम्टम्स होते हैं जो दिखाई देते हैं। इसके अलावा हम वाटर सोल्यूबल तो हमने बता ही दिया कि ज़्यादा वो यूरिन के थ्रू निकल आते हैं, तो विटामिन बी ट्वेल्व को छोड़कर बाकी सारे के सारे इसी तरह से काम करते हैं। होप सो ये बात आपको समझ में आएगी किस तरह से क्या चीज़ होती है। बाकी हम और आगे बात करें थोड़ी सी बात, तो उसमें देखते हैं कि विटामिन जो अपने पास होता है कैसे वर्क करता है, ठीक है। अब विटामिन ए की बात कर लेते हैं, ठीक है, एक दो विटामिन को डिस्कस कर ही लेते हैं, इसमें कंप्लीट ही हो जाएगा कंप्लीट विटामिन के बारे में, ठीक है।
या फिर नेक्स्ट में देखिए, चलिए हम टाइप्स ऑफ जो विटामिन है वो नेक्स्ट क्लास में देखेंगे कि किस तरह से हमारे पास होता। तो फिलहाल हमने ये डिस्कस किया कि विटामिन से प्रोटीन का टाइप कर लिया और विटामिन के बारे में ब्रीफ सा आपको बता दिया है कि क्या चीज़ होती है, विटामिनोसिस क्या होता है, या फिर जो हमारे पास दो तरह के विटामिन होते हैं वे कौन-कौन से होते हैं, वाटर सोल्यूबल होते हैं, एक फैट सोल्यूबल होते हैं, फिर आप उसको ऑयल सोल्यूबल भी बोल सकते हो। तो दैट्स ऑल। नेक्स्ट क्लास में हम डिस्कस करेंगे जो टाइप्स ऑफ विटामिन है या फिर उनसे बीमारी कौन-कौन सी होती है, ठीक है। तो विटामिन देखिए, जब भी कभी हम बीमार होते हैं तो डॉक्टर क्या करता है, एक मल्टीविटामिन देता है। तो वो मल्टीविटामिन कौन-कौन सा है उसमें पक्का देख लेना कि आपको विटामिन बी तो मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। तो यही था फिलहाल तो विटामिन के बारे में, बाकी क्या हम टॉपिक नेक्स्ट क्लास में करेंगे भाई। बहुत कोई मुश्किल सी बात नहीं है, Biomolecules बहुत आसान सा आपका ट्वेल्थ क्लास के अंदर अगर आप इसकी बात इसके पढ़ रहे हो तो आसानी से आप इस चीज़ों को लर्न करके, थोड़ा सा जो मैथ वाले बच्चे होते हैं उनको थोड़ा सा अजीब सा लगता है कि ये अजीब से वर्ड्स आ गए हैं, ऐसी कोई बात नहीं भाई, ये एक आप इनको फैमिलियर वर्ड की तरह समझिए, आप आसानी से इन चीज़ों को पढ़ सकते हो, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं टाइप्स ऑफ विटामिन्स के बारे में और उनसे कौन-कौन सी बीमारी हो सकती है उनकी डेफिशिएंसी की वजह से। Okay, all the best.